Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको YouTube channel Finyoedge पे। अभी बीपीसीएल के शेयर के प्राइस में आपने देखा रहेगा कि बहुत ज़्यादा गिरावट बन रहा है। बहुत ज़्यादा स्टॉक ने जो है अपने इन्वेस्टर्स को एक बोल सकते हैं कि प्राइस जो है शेयर का 480-90 के पास गया। उसके बाद एक साल के अंदर की अगर देखेंगे तो उसके बाद जो है स्टॉक में बहुत ज़्यादा गिरावट बना है। तो दोस्तों बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर्स रहेंगे जो ये प्राइस में खरीदा है और स्टॉक का प्राइस अभी ये चल रहा है। तो इसके बारे में बीपीसीएल के बारे में एक डिटेल वीडियो हम लोग यहाँ पे आपके साथ शेयर कर रहे हैं, ताकि अगर आपके पास बीपीसीएल का शेयर है या फिर अगर आप लेना चाहते हैं तो इसके बारे में एक्यूरेट जानकारी रहे आपके पास। रिक्वेस्ट करेंगे दोस्तों वीडियो पे पूरा बने रहिए, कहीं पे भी स्किप मत कीजिए ताकि आपको एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन मिले। दोस्तों एक साल के अंदर आप देख सकते हैं स्टॉक के प्राइस में क्या हुआ है और इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहेंगे कि जो बीपीसीएल का टारगेट प्राइस क्या है, मतलब क्या अपडेट है, वो भी हम लोग दिखाएंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो एक साल पहले स्टॉक का प्राइस जो है लगभग यहाँ पे 471.50 पैसा चल रहा था और वही देखेंगे स्टॉक का प्राइस उसके बाद जो है 493 रुपीज़ तक पहुंच गया था। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो स्टॉक जो है एक ज़बरदस्त तेज़ी एक साल के अंदर दिखाया था और जैसे कि इसका डीज जो है एक बोल सकते हैं कि प्राइवेटाइजेशन का जो अपडेट आया था उसके बाद ही स्टॉक में ये तेज़ी देखने को मिला था। और फिलहाल उसके बाद जो अभी कुछ ऐसा खास अपडेट नहीं है कि इसका प्राइवेटाइजेशन होगा, कब होगा, ये सब लेके। तो उसके बाद आप देख सकते हैं स्टॉक में जो है गिरावट बनता ही जा रहा है। यहाँ पे भी देखेंगे तो गिरावट बनता ही जा रहा है। तो दोस्तों हम लोग जैसे कि अगर एक साल के अंदर का प्राइस देख रहे हैं यहाँ पे तो 493 के बाद स्टॉक आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है गिरावट बनाया था जो कि 414 रुपीज़ के आसपास चला गया था। उसके बाद फिर से स्टॉक में एक तेज़ी बना 462। तो इसके बीच में अगर आप देखते हैं शेयर, इसके बीच में जो है एक रिटर्न दिया है शेयर ने। यहाँ पे आप देख सकते हैं सितंबर 24 2021 से अगर हम लोग देखते हैं सितंबर 24 2021 से अक्टूबर 14 तक एक रिटर्न दिया। उसके बाद बहुत ज़्यादा स्टॉक में गिरावट बना है, 364 तक पहुंच गया था। उसके बाद स्टॉक में एक तेज़ी देने के बाद फिर से जो है यहाँ पे एक गिरावट बना और अभी स्टॉक का प्राइस 322 के आसपास चल रहा है दोस्तों। मतलब ये शेयर जो है 493 से यहाँ पे अभी 322 चल रहा है। सौ रुपये के भी नीचे ये शेयर चला गया, सौ डेढ़ सौ रुपये के भी नीचे ये शेयर कुछ ही महीने के अंदर चला गया। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे जितने भी इन्वेस्टर्स ने 460 के आसपास या फिर 465, 66 के आसपास लिया था ये शेयर, उनको एक ज़्यादा गिरावट यहाँ पे देखने को मिला है। बहुत ही बढ़िया कंपनी है। फिलहाल अभी जो है यहाँ पे कुछ टारगेट प्राइस वगैरह हम लोग को देखने को मिला है बीपीसीएल के शेयर को लेके, जो रिसर्च किया है एनालिस्ट ने वो भी हम लोग शेयर करेंगे इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों। तो चलिए अभी समझते हैं क्या अपडेट है बीपीसीएल के शेयर। आप यहाँ पे देख सकते हैं बीपीसीएल को लेके एक टारगेट प्राइस दिया गया है एचडीएफसी सिक्योरिटीज से, जो कि एक बहुत बड़ा ब्रोकरेज फर्म है। उन लोगों को लगता है कि बीपीसीएल जो है यहाँ से एक रिटर्न दे सकता है। तो यहाँ पे आप टारगेट प्राइस जो है देख सकते हैं जो दिया गया है थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़ का जो है टारगेट प्राइस दिया गया है दोस्तों। 375 का टारगेट प्राइस दिया गया है एचडीएफसी सिक्योरिटीज से। और एचडीएफसी सिक्योरिटीज़ का मानना है कि एक साल के अंदर बीपीसीएल 375 तक पहुंच सकता है। अभी इतना बड़ा एक शेयर और इसका एक साल के अंदर मतलब अगर प्राइस देखते हैं आप तो ज़्यादा कुछ यहाँ पे जो है शेयर में अभी जो लग रहा है इन जो भी जिसने भी जो है यहाँ पे जो है एनालिसिस किया है स्टॉक को लेके या फिर रिसर्च किया है, ज़्यादा टारगेट प्राइस नहीं दिया गया है यहाँ पे। और एक फोरकास्टिंग होता है जो प्राइस का शेयर का, तो आप देख सकते हैं ज़्यादातर जो है यहाँ पे कह रहा है या फिर उन लोग का मानना है कि 2023 तक अगर ये शेयर एक हाई प्राइस बनाया तो स्टॉक जो है 629 तक जा सकता है। ये सिर्फ एक फोरकास्ट है तो वो भी आपको ध्यान देना है। हाई प्राइस अगर बनाता है तो 629 तक ये शेयर पहुंच सकता है। वही बात करते हैं 2023 तक, तो अगर मतलब शेयर में ठीक जो है नॉर्मल अभी जैसा तेज़ी बढ़ रहा है ऐसा ही नॉर्मल तेज़ी बढ़े तो ये शेयर 469 रुपीज़ तक पहुंच सकता है। 469.90 पैसा तक ये शेयर पहुंच सकता है। और शेयर में अगर गिरावट बने तो 310 के आसपास ये शेयर पहुंच सकता है, जो एक लो प्राइस है। तो 310 और अभी स्टॉक का प्राइस 320 रुपीज़ या 24 रुपीज़ चल रहा है, तो 310 शायद से नहीं पहुंचेगा। मतलब अगर हम लॉन्ग टर्म के लिए देखते हैं तो हो सकता है कि आपको यहाँ से एक तेज़ी देखने को मिल जाए। तो फिलहाल आप देख सकते हैं जो यहाँ पे अपडेट देखने को मिल रहा है फोरकास्ट का। अभी स्टॉक का जो या फिर बीपीसीएल का जो, माफ़ कीजिए, बीपीसीएल का जो एक बोल सकते हैं कि एक्सपेक्टेड रेवेन्यू है, एस्टिमेटेड रेवेन्यू, माफ़ कीजिए, एस्टिमेटेड रेवेन्यू, एक्सपेक्टेड नहीं, एस्टिमेटेड रेवेन्यू की बात करते हैं तो 2023 तक ऐसा माना जा रहा है कि रेवेन्यू जो है थोड़ा इसमें ग्रोथ देखने को मिल सकता है बीपीसीएल के रेवेन्यू में। यहाँ पे आप देख सकते हैं बीपीसीएल का रेवेन्यू जो है। उसके बाद बात करें 2024 तक भी यहाँ पे एक जो है उसके जो है गिरावट शायद से, मतलब अगर हम लोग देखेंगे यहाँ पे 2023 में, उसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो 2024 में हो सकता है गिरावट बने। तो अभी तक का, अभी तक का जो डिटेल्स रहा, डेटा रहा एस्टिमेटेड रेवेन्यू और एक्चुअल रेवेन्यू का, वो आप देख सकते हैं। जो एक्चुअल रेवेन्यू हुआ है जनरेट या फिर जो ईयरली जो जनरेट होता है रेवेन्यू बीपीसीएल का, तो उसमें जो एक्सपेक्टेड रेवेन्यू से थोड़ा कम ही रहा है अभी तक का यहाँ पे जो देखने को मिल रहा है, तो वो भी आपको ध्यान देना है। अभी दोस्तों बात करते हैं जो टेक्निकल इन्फॉर्मेशन है, टेक्निकल इन्फॉर्मेशन बीपीसीएल के शेयर को लेके, तो वो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है हम लोग एक हफ्ते का देख लेते हैं, एक हफ्ते में क्या यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो प्राइस प्राइस एनालिसिस का जो है आप देख सकते हैं कि पॉजिटिव मूवमेंट जो है कुछ दिन से फिलहाल हम लोग को देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे एक नेगेटिव मूवमेंट जो है अगर देखेंगे तो जो कहा जाता है मतलब 56% के आसपास जो है वो बहुत पहले का यहाँ पे जो बताया जा रहा है। तो एक चीज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं, शेयर का जो अभी एक मूवमेंट बन रहा है, शेयर का जो एक तेज़ी बन रहा है, तो यहाँ से शेयर अगर हम लोग देखते हैं और लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं, वो आपको देखना पड़ेगा कि कंपनी कौन सा है। एक बहुत ही बढ़िया कंपनी है, उसका अगर देखेंगे बीपीसीएल का दोस्तों, तो बीपीसीएल का जो एक बोल सकते हैं कि फंडामेंटली जो है एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है। तो फिलहाल यहाँ पे जो है अभी खरीदारी करते तो छोटा मोटा टारगेट प्राइस रखना चाहिए अगर आप यहाँ पे इस स्टॉक में थोड़ा समय के लिए खरीदारी कर रहे हैं। अगर आप होल्ड कर सकते हैं तो लगभग जो यहाँ पे तीन सौ साठ परसेंट रुपये के आसपास भी एक टारगेट प्राइस रख के चल सकते हैं। और यहाँ पे स्टॉक का जो है थोड़ा हम लोग इन्फॉर्मेशन शेयर होल्डिंग का देखेंगे तो दिसंबर 2021 क्वार्टर में जो है दस के पास 13.23% का स्टेक था एंड मार्च 2022 क्वार्टर में 13.48% स्टेक हो गया अदर्स के पास। तो यहाँ पे जो है स्टेक थोड़ा बढ़ाया अदर्स इन्वेस्टर जो है। डीआईएस के पास 21.13% का स्टेक था दिसंबर 2021 क्वार्टर में दोस्तों, और वही देखते हैं मार्च 2022 तक क्वार्टर में जो है 19.85% का स्टेक कर दिया है, मतलब डीआईएस ने यहाँ पे स्टेक कम किया है। वही बात करते हैं एफआईएस ने दिसंबर 2021 क्वार्टर में एफआईएस के पास स्टेक था 12.66% का एंड यहाँ पे देख सकते हैं मार्च 22 जो है यहाँ पे क्वार्टर में एफआईएस के पास स्टेक है 13.69% का। तो दोस्तों यहाँ पे जो एफआईएस ने स्टेक बढ़ाया है। अभी प्रमोटर्स के पास 52.98% का स्टेक था दिसंबर 2021 क्वार्टर में और अभी भी 52.98% का स्टेक है। तो प्रमोटर्स ने यहाँ पे स्टेक नहीं बढ़ाया है। आदर्श का बात करते हैं तो आदर्श ने जो है थोड़ा यहाँ पे बोल सकते हैं कि स्टेक जो है बढ़ाया है, डीआईएस ने स्टेक कम किया है और एफआईएस ने स्टेक यहाँ पे बढ़ाया है। तो यहाँ पे बिल्कुल हमें लगता है कि स्टॉक में अगर होल्ड करेंगे तो एक आगे जाके रिटर्न देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे कि हम लोग को पता है कि शेयर का जो है कुछ दिन पहले जो इसका रिजल्ट आया था, रिजल्ट उतना तो खास देखने को नहीं मिला था जैसा माना गया था कि रिजल्ट जो है एक बहुत ही बढ़िया देखने को मिलेगा। तो फिलहाल उतना बड़ा एक रिजल्ट जो है बीपीसीएल में देखने को नहीं मिला था, उतना ज़बरदस्त रिजल्ट देखने को नहीं मिला था।
तो स्टॉक में जो अभी एक गिरावट बन रहा है, तो मार्केट में अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे शेयर्स में गिरावट बन रहा है, जैसा अभी चल रहा है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बोल सकते हैं कि बहुत सारे शेयर जो है गिरावट दिखा है। तो बीपीसीएल में एक गिरावट बना, तो जैसे ही यहाँ पे थोड़ा अच्छा खासा अपडेट आना शुरू हो जाएगा मार्केट में तो बीपीसीएल में भी एक तेज़ी बन सकता है। सिर्फ हम लोग का ओवरव्यू है दोस्तों, हम लोग बिल्कुल भी नहीं कह रहे हैं कि आपको बीपीसीएल का शेयर खरीदना चाहिए या बेचना चाहिए। रिक्वेस्ट करेंगे दोस्तों, अगर आप शेयर खरीदते या बेचते तो खुद से एक बार ज़रूर रिसर्च कर लीजिए शेयर खरीदने से पहले या बेचने से पहले। दोस्तों वीडियो को यहाँ पे ही कंप्लीट करते हैं। वीडियो बनाने का मकसद यही था कि बीपीसीएल के शेयर में क्या चल रहा है, बीपीसीएल में क्या चल रहा है, एक छोटा सा वीडियो के माध्यम से वो इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर किया जाए। आशा करते हैं जो इन्फॉर्मेशन दिया है अच्छा लगा रहेगा। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर।